बुधवार को समाजवादी पार्टी कार्यालय पे कार्यकारिणी की बैठक होती है। उसके बाद समाजवादी पार्टी की तरफ से एक बयान आता है कि समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में पैंसठ सीटों पे लड़ेगी और पंद्रह सीटें जो है बाकी अन्य दल जो गठबंधन में है उनके लिए छोड़ा जाएगा। इसके बाद सियासी गलियारों में चर्चा तेज हो गई, कांग्रेस की तरफ से भी जवाब आया। इस पर बातचीत के लिए हमारे साथ समाजवादी पार्टी के नेता सुनील सिंह साजन हैं। सर, जिस तरीके से कल कार्यकारिणी की बैठक के बाद आपके ही एक प्रवक्ता हैं, उनका बयान आता है कि पैंसठ सीटों पे समाजवादी पार्टी लड़ेगी, पंद्रह सीटों पे अन्य दल लड़ेंगे, क्या कुछ कहना है इसको लेकर?
देखिए, कल समाजवादी पार्टी की राज कार्यकारिणी की बैठक थी और बैठक में जितने भी नेता आए थे सभी नेताओं ने माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के सामने प्रस्ताव रखा कि समाजवादी पार्टी ज्यादा से ज्यादा सीटों पर लड़े, तभी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को रोका जा सकता है। ये पैंसठ सीटें, सत्तर सीटें, साठ सीटें, इस पर कोई बात नहीं हुई है, क्योंकि माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है। तो जब स्वाभाविक है इंडिया गठबंधन का हिस्सा है तो इंडिया गठबंधन के जो बड़े नेता हैं, राष्ट्रीय नेता हैं, जब वो बैठेंगे तब सीट शेयरिंग की बात होगी और कहाँ कौन लड़ेगा, समाजवादी पार्टी कितने पे लड़ेगी, ये माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी तय करेंगे। हम लोग तो वर्कर हैं, अपनी भावनाएं उनसे कह सकते हैं। तो कल राज कार्यकारिणी की बैठक में सभी नेताओं ने अपनी भावनाएं कही हैं कि आप ज्यादा से ज्यादा सीटें लड़िए, तभी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को रोका जा सकता है।
सर, बड़ी चीज ये है कि कांग्रेस की तरफ से भी लगातार दावा किया जा रहा है कि अस्सी सीटों पे उनका संगठन मजबूत हो चुका है, वो अस्सी सीटों पे लड़ने का दावा कर रहे हैं। और जब ये कल बयान, बयानबाजी हुई समाजवादी पार्टी की तरफ से, तो उनकी तरफ से भी प्रतिक्रिया आई कि समाजवादी जो कांग्रेस है वो अस्सी के अस्सी सीटों पर लड़ेगी। तो कहीं ना कहीं ये खींचतान कुछ लंबी नहीं चल रही है, क्योंकि अब समय लोकसभा का नजदीक है।
देखिए, राजनीति में दावे सभी करते हैं। कांग्रेस भी अस्सी सीटों पे तैयारी कर रही है, राजभर की भी अस्सी सीटों पे तैयारी है, महान दल केशव प्रसाद जी की भी अस्सी सीटों पर तैयारी है। तो जैसे महान दल की तैयारी है वैसे कांग्रेस की तैयारी है, सबकी अपनी अपनी तैयारियां हैं।
लेकिन एक चीज ये देखने को मिला है हाल के दिनों में, कांग्रेस के जो अभियान चल रहे हैं, खासतौर से वोटरों को टारगेट करने के लिए जो अभियान है, जिन वोट बैंक पे समाजवादी पार्टी की मजबूत पकड़ है, चाहे वो अल्पसंख्यक हो चाहे ओबीसी वोट बैंक हो, उसको लेकर लगातार अभियान चल रहा है। पिछले दिनों जो है उन्होंने अल्पसंख्यक वर्ग के लिए अभियान चलाया, गुप्त बैठकें चल रही हैं, अब जो है ओबीसी वर्ग के लिए वो बाकायदा हस्ताक्षर अभियान चला रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एक तरह से सेंधमारी की भी कोशिश है, क्योंकि आजम खान से भी मिलने के लिए बड़े ललायत थे, वो पहुंचे भी थे सीतापुर जेल जो है कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष।
सीतापुर गए थे तो क्या मुलाकात कर ली?
और अगर नहीं कर पाए तब उन्हें समझ जाना चाहिए कि आप इंडिया गठबंधन का हिस्सा है कांग्रेस, इंडिया गठबंधन नहीं है, वो इंडिया गठबंधन का हिस्सा है। जैसे समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है, वैसे कांग्रेस भी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है। और जहां तक सवाल तैयारियों का है तो सभी पॉलिटिकल पार्टी तैयारी करती हैं, उनको भी तैयारी करनी चाहिए। पर कांग्रेस को यह याद रखना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में उनकी नैया अगर कोई पार लगा सकता तो माननीय अखिलेश यादव जी हैं, इसके अलावा उनके पास कोई रास्ता नहीं।
लेकिन एक चीज है, दोनों दल आप लोग गठबंधन में, इंडिया गठबंधन जैसा आपने कहा, लेकिन कांग्रेस की तरफ से लगातार जो है आपको गठबंधन धर्म निभाने की बात याद दिलाई जा रही है, जो है बड़ा दिल दिखाने की बात की जा रही है, खासतौर से बागेश्वर को लेकर प्रदेश अध्यक्ष अजय राय कई बार ये बात बोल चुके हैं।
देखिए, प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस से मैं केवल एक बात कहूंगा कि वो मध्य प्रदेश में कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी का कुछ नहीं है तो समाजवादी पार्टी चुनाव ना लड़े, तो उत्तर प्रदेश में भी तो कुछ नहीं है कांग्रेस, क्या 27 का चुनाव नहीं लड़ेंगे? इस बात का जवाब दे दें कांग्रेस के अगर प्रदेश अध्यक्ष, तो ठीक है, हम उनकी भी बात पर विचार करेंगे।
तो ये थे समाजवादी पार्टी से सुनील सिंह साजन, जिनका साफ तौर पे कहना है कि जहां तक सीटों पे लड़ने की बात है, कल कार्यकारिणी में ये जरूर चर्चा हुई कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पे समाजवादी पार्टी लड़ेगी, हालांकि संख्या को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई। और इसके साथ ही साथ उन्होंने कांग्रेस को लेकर ये कहा कि कांग्रेस भी उसी गठबंधन में है और समाजवादी पार्टी भी उसी गठबंधन में है, तो जाहिर तौर पर दोनों को जो है साथ मिलकर चलना होगा और तैयारियों को आगे बढ़ाना होगा। कैमरा पर्सन गौरव मिश्रा के साथ मार्तंड सिंह, इंडिया न्यूज़, लखनऊ।